हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand G K very easy tricks में। तो uksssc के द्वारा दोस्तों एक अपडेट दिया गया है जो कि संबंधित है आपके आगामी Exam से। तो इससे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल के 1521 रिक्त पदों पर जो भर्ती आई हुई थी उसकी फिजिकल परीक्षा यानी कि शारीरिक परीक्षा का आयोजन अप्रैल माह में करवाया जाना प्रस्तावित किया गया, यानी कि अप्रैल में आपका फिजिकल होने की पॉसिबिलिटी है। और पुलिस विभाग के जो डीजीपी हैं अशोक कुमार सिंह जी ने इसकी पुष्टि भी कर दी और उन्होंने आयोग से डाटा भी मंगवा लिया गया है। दो लाख अट्ठावन हज़ार अभ्यर्थियों ने उस भर्ती में आवेदन किया हुआ है। इसी के साथ साथ दोस्तों आप देख रहे होंगे कि uksssc के द्वारा जो लास्ट Exam आयोजित कराया गया था वो था पाँच दिसंबर को वीडियो vpdo का जो Exam आयोजन करवाया गया था uksssc के द्वारा। उसके बाद अभी तक कोई भी Exam नहीं हुए और अभी भी दोस्तों Exam होने की पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है। क्यों? क्योंकि अभी बोर्ड एग्जामिनेशन है और बोर्ड Exam तक आयोग को कोई भी सेंटर अलॉट नहीं हो पाएंगे और लगभग लगभग सभी भर्तियों में जितने भी भर्तियां निकली हुई थी उनमें आवेदनों की संख्या बहुत ही ज़्यादा है, जिस वजह से Exam सेंटर्स आयोग को उपलब्ध नहीं हो पाएंगे। तो जब तक बोर्ड परीक्षाएँ चल रही हैं तब तक तो uksssc के Exam होंगे ही नहीं। तो uksssc क्या करने की सोच रहा है कि जो कम अभ्यर्थियों वाली परीक्षाएं हैं उनको ऑनलाइन कराने के ऊपर विचार कर रहा है uksssc। लेकिन दोस्तों ऑनलाइन परीक्षा के बारे में आप लोगों को पता ही है कि वन दरोगा का जो Exam पेपर ऑनलाइन हुआ था काफ़ी विवादों में भर्ती घिरी, कट ऑफ भी बहुत ज़्यादा गया, किसी शिफ्ट में बहुत ज़्यादा अधिक क्वेश्चन डिलीट हो गए, किसी शिफ्ट में कम क्वेश्चन डिलीट हुए, किसी शिफ्ट में नॉर्मलाइजेशन में अधिक फायदा हो गया है। तो ऑनलाइन में बड़ा कन्फ्यूजन सा क्रिएट हो गया। तो सबसे पहले हम इस न्यूज़ के बारे में बात करते हैं, फिर आप लोगों का भी मैं रिव्यू जानना चाहूँगा कि आप लोग किस प्रकार की परीक्षाओं के लिए तत्पर हैं, यानी कि किस प्रकार की परीक्षा आप देना चाहते हैं ऑनलाइन मोड में या फिर ऑफलाइन मोड में। इसी के साथ साथ दोस्तों आने वाले कुछ दिनों में, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि 10 अप्रैल से पहले पहले आपको uksssc का एक Exam Calender जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि uksssc अभी अपने Exam कराने के ऊपर चर्चाएं कर रहा है। uksssc के जितने भी बड़े Exams हैं जिनमें आवेदन की संख्या दोस्तों ज़्यादा है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि पचास हज़ार या साठ हज़ार से ज़्यादा आवेदन है, उनको वो ऑफलाइन कराने के ऊपर विचार कर रहा है, जबकि जिनमें आवेदनों की संख्या कम है उन परीक्षाओं को वो ऑनलाइन करवाने के ऊपर विचार कर रहा है। सबसे पहले हम दोस्तों न्यूज़ पढ़ लेते हैं कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग उत्तराखंड बोर्ड परीक्षा के दौरान कोई भी भर्ती परीक्षा ऑफलाइन आयोजित नहीं करा पाएगा। सीमित अभ्यर्थियों वाली भर्ती परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से की जाएगी, यानी कि जिनमें आवेदन कम हुए हैं उन परीक्षाओं को ऑनलाइन मोड में करवाया जाएगा uksssc के द्वारा। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अनुसार सत्रह विभिन्न विभागों में तेईस सौ अड़तालीस पदों के लिए भर्ती परीक्षा लंबित है। पहले आदर्श चुनाव आचार संहिता के कारण लिखित परीक्षा नहीं हो पाई थी। अब 28 मार्च से 19 अप्रैल तक उत्तराखंड बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं होंगी, जिस कारण आयोग को भर्ती परीक्षा आयोजित कराने के लिए परीक्षा केंद्र उपलब्ध नहीं हो पाएंगे।
तो आयोग ने निर्णय लिया है कि उत्तराखंड बोर्ड परीक्षा के दौरान आयोग उन परीक्षाओं को ऑनलाइन माध्यम से आयोजित कर सकता है जिनमें अभ्यर्थियों की संख्या कम हो, यानी कि ऐसी एग्जाम्स दोस्तों जिनमें कम आवेदन आए हुए हैं उन एग्जाम्स के ऑनलाइन होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। ऐसे छः से सात विभाग है जिसमें ऑनलाइन आवेदन मतलब जिनका Exam ऑनलाइन हो सकता है, जिसमें सौ से भी कम रिक्त पद हैं और इसमें पाँच से सात हज़ार अभ्यर्थी ही आवेदन करते हैं। बड़ी परीक्षाएँ उन्नीस अप्रैल के बाद ऑफलाइन ही आयोजित की जाएंगी। बड़ी परीक्षाओं में दोस्तों आपका पटवारी परीक्षा हो गई, लेखपाल परीक्षा हो गई, बंदी रक्षक आपकी परीक्षा होगी, बहुत ज़्यादा आवेदन आए हुए हैं उसमें, फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा हो गई, पुलिस विभाग की परीक्षा होगी, एसआई की परीक्षा होगी, या जो भी आपके रिटर्न एग्जामिनेशन हैं जो लंबित हैं, जो पेंडिंग हैं, जो बड़े एग्जाम्स आपके होने हैं, वह सभी आपके क्या होंगे उन्नीस अप्रैल के बाद, यानी कि जब बोर्ड परीक्षाएँ खत्म हो जाएंगी उसके बाद ही होंगे। ऑनलाइन परीक्षा को लेकर ऑफलाइन ऑनलाइन परीक्षा को लेकर आयोग एक से दो दिन में बैठक कर अपना अंतिम निर्णय ले लेगा, यानी कि जल्द ही आपका Exam Calender आ जाएगा। जो भी Exam आपके ऑनलाइन होने हैं दोस्तों उनका Exam Calender तो आ ही जाएगा। तो यहाँ पर आप दोस्तों आप लोग जरूर बताइएगा कमेंट में कि आप ऑनलाइन एग्जाम्स और ऑफलाइन Exam में से किस में बेहतर समझते हैं Exam देना, क्योंकि अकॉर्डिंग टू वन दरोगा के रिजल्ट के अनुसार मुझे ऐसा लग रहा है कि ऑफलाइन Exam ही दोस्तों ज़्यादा बेटर है, या अगर ऑनलाइन एग्जामिनेशन हो भी रहे हैं तो एक शिफ्ट में या ज़्यादा से ज़्यादा दो शिफ्ट में वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन हो, ताकि ज़्यादा डिफरेंस ना आए और आयोग जो भी आयोग की एजेंसी है जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन करा रही है उनको डायरेक्टली ये पॉइंट दे दे कि आप लोग Exam में ऐसे प्रश्न ना दें जो कि अधिक मात्रा में डिलीट होते हैं, क्योंकि जो डिलीट प्रश्नों का जो ये प्रचलन चल रहा है यूकेपीएससी में भी अभी हाल ही में देखा आपने यूके ट्रिपल एस सी में तो वन दरोगा में तो करीबन करीब 400 के आसपास में वो प्रश्न डिलीट हो गए थे, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन आ जाता है। तो मेहनत करने वाला छात्र अपने आप को तब भी उतना कंफर्टेबल महसूस नहीं कर पाता है, ठीक है। तो आप लोग भी अपने रिव्यू जरूर दीजिएगा ऑनलाइन और ऑफलाइन परीक्षाओं को लेकर। बाकी कुछ दिनों में आपका Exam Calender आ जाएगा, खासकर जो ऑनलाइन परीक्षाएँ होनी है उनका कैलेंडर आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ लंबित परीक्षाओं के बारे में बताया गया कि कौन कौन सी हैं, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर दोस्तों आपका पटवारी और आपका लेखपाल, पटवारी लेखपाल वाली होगी, बंदी रक्षक वाली भर्ती होगी, इसके साथ फॉरेस्ट गार्ड वाली भर्ती होगी, उनका जिक्र नहीं किया गया है, तो वो भी अपने आप में बहुत अधिक पद हैं, तो उनकी परीक्षाएं तो आपके खैर ऑफलाइन मात्रा भी आयोजन की जाएंगी। तो ऑफ-, ऑफलाइन परीक्षा आप ये कह सकते हैं कि मई माह से आपकी आयोजन की जा सकती है, ठीक है, मई या जून में हो सकती है आपकी ऑफलाइन परीक्षा। बाकी ऑनलाइन परीक्षाओं का कैलेंडर आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगा, या फिर यूके ट्रिपल एस सी का कोई भी नोटिफिकेशन आप जल्दी देख सकते हैं। तो यहाँ पर उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सचिव संतोष बडोनी जी का बयान सुन लेते हैं कि सत्रह विभागों के तेईस सौ से अधिक पदों की भर्ती परीक्षाएं लंबित हैं। पहले चुनाव आचार संहिता और अब अट्ठाईस मार्च से बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। ऐसे में आयोग को भर्ती परीक्षा के लिए इस दौरान परीक्षा केंद्र उपलब्ध नहीं हो पाएंगे। आयोग बड़ी भर्ती परीक्षा उत्तराखंड बोर्ड के बाद ऑफलाइन माध्यम से आयोजित करेगा। कम अभ्यर्थियों वाली परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से आयोजित करवाए जाने को एक या दो दिन में निर्णय लिए लिया जाएगा।
और सूचित कर दिया जाएगा। तो ये है दोस्तों आपके एग्जाम्स की लेटेस्ट अपडेट कि आपके कौन-कौन से एग्जाम्स कब होंगे, ठीक है। तो ये तो आप मैंने आपको बता दिया, लगभग लगभग आप लोग खुद ही गैस कर सकते हैं कि आप जो आपके बड़े एग्जामिनेशन होने हैं, जो जिसमें अधिकतर आवेदन आए हुए हैं जो भी हैं, वो आपके अप्रैल के बाद ही होंगे, यानी कि मई में होंगे या मई के बाद में आयोजित होंगे, ठीक है। लेकिन इससे बड़ा एक सवाल है, जो भी Exam हुए हैं उनका रिजल्ट कब तक आएगा, ठीक है। और पटवारी या लेखपाल में पहले फिजिकल होगा या पहले रिटर्न होगा, तो इसका भी पुष्टि आयोग कुछ समय में कर देगा। तो आयोग ने बोला हुआ है कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर आयोग इस बारे में सूचित कर देगा कि पहले आपका इन एग्जामिनेशन की फिजिकल परीक्षा पहले होनी है या फिर पहले रिटर्न परीक्षा होनी है, ठीक है। तो उसका फिलहाल कन्फ्यूजन मत रखिएगा। बाकी आप फिजिकल और रिटर्न दोनों प्रकार से तैयारी करते हुए चले दोस्तों। सुबह शाम को फिजिकल की तैयारी कर लीजिए, बाकी दिन में अपनी पढ़ाई करते रहिए और रिटर्न की तैयारी करते रहिए। बाकी रिजल्ट के बारे में बहुत लोगों का पूछना है कि रिजल्ट किस प्रकार से आएंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों, रिजल्ट में आपका जो सचिवालय सुरक्षाकर्मी वाला रिजल्ट है वो इसी महीने लास्ट में आ जाएगा, मार्च लास्ट में आ जाएगा सचिवालय सुरक्षाकर्मी। बाकी जो कनिष्ठ सहायक का आपका शायद स्टेनोग्राफर का कोई रिजल्ट था वो भी इस महीने आ जाएगा, ठीक है। बाकी जो बात आई वीडियो वीडियो रिजल्ट की और कनिष्ठ सहायक और आपका वन दरोगा के फिजिकल एग्जामिनेशन डेट की, तो उसके बारे में अभी कोई अपडेट नहीं है। बाकी वीडियो वीडियो का जो Exam हुआ था और कनिष्ठ सहायक का जो Exam पेपर हुआ था उसमें से पहले वीडियो वीपीडीओ वाला जो स्नातक स्तरीय Exam पेपर है उसका रिजल्ट आपका आना है, ठीक है। और ये कब तक आना है अभी फिक्स नहीं है, जहाँ तक है अप्रैल माह में आपका ये रिजल्ट आ जाएगा, अप्रैल माह में ये रिजल्ट आ जाएगा, इसके ऊपर कार्य चल रहा है। बाकी रिजल्ट किस प्रकार से आएगा इसके ऊपर भी बहुत अभ्यर्थियों का डाउट है दोस्तों। तो फिलहाल जो भी आयोग का ऐसा कहना है कि जो भी अभ्यर्थी अभी उस रेंज में आएंगे, जैसे कि आपके आठ सौ नब्बे या कितने के आसपास सीटें थी, ठीक है। तो पहले तो आयोग एक कॉमन मेरिट निकालने की सोच रहा है, फिर कॉमन मेरिट में से वो प्रीफरेंस मांगेगा कि कौन किस विभाग में जाना चाहता है, फिर प्रीफरेंस के बाद में एक फाइनल रिजल्ट जारी करेगा अभ्यर्थियों की प्रेफरेंस के अकॉर्डिंगली। तो अब देखना होगा कि आयोग किस प्रकार से रिजल्ट जारी करता है कि पहले आठ सौ नब्बे अभ्यर्थियों का जितनी पोस्टें हैं उतनी ही पोस्टों पर मेरिट लिस्ट जारी करता है, उसके बाद में आयोग वहाँ पे ऑप्शन मांगता है कि कौन सा पोस्ट आप भरना चाहते हैं, या फिर आयोग ऐसा हो सकता है कि एक रेशियो लेकर के दो गुना या तीन गुना अभ्यर्थियों जो जितने भी उस रेशियो में आ रहे हैं, जो भी सिलेक्शन लेने के दावेदार होंगे, उतनों की एक लिस्ट जारी कर दे और उसमें से फिर प्रेफरेंस मांगे कि कौन किस विभाग में जाना चाहता है, उसके हिसाब से फिर फाइनल रिजल्ट दे, ठीक है। लेकिन इस जो ये प्रोसेस है दोस्तों, ये थोड़ा सा टिपिकल प्रोसेस होती है, क्योंकि जहाँ पर आपके पास में तीन से चार ऑप्शन होते हैं और आप उनमें से चूज करते हैं तो वो थोड़ा सा एक टिपिकल प्रोसेस हो जाता है। देखना होगा कि आयोग डीवी के माध्यम से जो प्रेफरेंस करता है वो देता है या फिर आयोग ऑनलाइन माध्यम से ही प्रेफरेंस को चूज करने का ऑप्शन देता है, ठीक है। तो ये जैसा भी अपडेट रहेगा आप लोगों को बता दिया जाएगा। फिलहाल अप्रैल माह में आपका पहले वीडियो वीपीडीओ सहित स्नातक स्तरीय आठ सौ चौरानवे पद या जो आठ सौ चौवन पद जितने भी पद थे वो उनका रिजल्ट पहले आने की संभावनाएं है। बाकी दोस्तों आप लोग तैयारी करते रहिए। आप लोगों के लिए उत्तराखंड की नई सीरीज भी मैंने शुरू कर दी है, पोस्टमार्टम क्लासेज मैंने शुरू करी हुई है, उनको देखते रहिए। प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड कर लीजिए, पुरानी जितने वीडियोज हैं वो देख लीजिए, तब तक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लीजिए और सिलेबस के अकॉर्डिंगली अपनी तैयारी करते रहिए। आप लोगों का Exam जल्दी ही निकल जाएगा। और all the best, thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।